No custard powder, no corn starch, no preservative. आज की हमारी एक ख़ास रेसिपी है, वो dry fruit kulfi की रेसिपी है। तो welcome friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम बनाएंगे गर्मियों में ये ख़ास रेसिपी। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक करना ना भूलें और साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
कुल्फ़ी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई ले ली और उसे फ्लेम पे रख दिया है। अब मैंने ले लिया यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट, जिसमें कि कुछ badam हैं और कुछ काजू हैं। तो इन्हें अभी हम कढ़ाई में ऐड करके और इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करते वक्त हम इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना। अब देखिए ये रोस्ट हो चुका है, तो हम इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम कुल्फ़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे टोटल डेढ़ ग्लास दूध, जो कि फुल क्रीम मिल्क है, इसको मैं कढ़ाई के अंदर ऐड करूँगी।
आधा ग्लास फुल क्रीम मिल्क और हमने कढ़ाई में ऐड कर दिया। अब फ्रेंड्स, हमें इसको हाई फ्लेम के ऊपर पकाना है लगभग सात से आठ मिनट तक और इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि जो दूध है वो जो कढ़ाई के बेस में जाके ना चिपके। तो लगातार हम इसे चलाते हुए सात से आठ मिनट तक पकाते रहेंगे जब तक कि ये रबड़ी के जैसा थिक ना हो जाए।
फ्रेंड्स, दूध को पूरा पकाने में सात से आठ मिनट लगेंगे। तब तक हम बाकी की और चीज़ें तैयार कर लेते हैं, लेकिन बीच-बीच में हम इसे चलाना नहीं भूलेंगे, हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। मसाले को तैयार करने के लिए मैंने मिक्सर जार ले लिया और यहाँ पे रोस्ट किए हुए काजू और badam को हमने इस जार के अंदर ऐड कर दिया है। साथ में हम यहाँ पे दो हरी इलायची भी ऐड कर देंगे और हम इसके अंदर ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी हमें अच्छे मात्रा में ऐड करना है क्योंकि जब कुल्फ़ी ठंडी होती है तो उसमें हमें चीनी कम लगने लगता है। यहाँ डेढ़ ग्लास दूध के लिए मैंने टोटल चार बड़े चम्मच चीनी को इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसे पीस के और एक दरदरा पाउडर तैयार कर लेंगे। इमाम पिस्ते के अंदर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा केसर का धागा ले लिया है। अब इन केसर के धागों में हम थोड़ा सा ठंडा दूध ऐड कर देंगे और हम इसे क्या करेंगे कि इसे हम थोड़ा सा इस तरह से पीस लेंगे, जिसकी वजह से जो केसर वो अपना पूरा कलर छोड़ देगा। तो इसे हम साइड में रख देंगे।
अब लगभग हमने सारे मसाले तैयार कर लिए हैं। देखिए हमारा जो दूध है ये भी अब थिक होने लगा है और यहाँ पे आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं। तो इसे हम इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये बेस में जाके ना चिपके। और दूध भी देखिए अच्छा खासा थिक हो चुका है हमारा।
फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए हमारा जो दूध है वो पूरी तरह से थिक हो चुका है और कम हो चुका है। तो अब हमने जो केसर का दूध तैयार किया था उसको हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और हम इसे थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लेंगे। साथ ही हम इसमें Kewra water ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है लेकिन इससे टेस्ट अच्छा आता है। तो मैं यहाँ पे पूरा एक ढक्कन Kewra water ऐड कर रही हूँ। अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे। अब हम यहाँ पे जो हमने ड्राई फ्रूट का जो मसाला तैयार किया था उसे हम सबसे पहले इसमें ऐड कर देंगे। और साथ में यहाँ पे हमने ले लिया है ग्रेट किया हुआ coconut, उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हमने ले लिया है गड़ी का बुरादा, जिसे हम डेसिकेटेड coconut powder कहते हैं। तो इसे हम इसमें सारी चीज़ों को ऐड कर देंगे और ये सारी चीज़ें ऐड होते ही हमारा जो Milk है वो बहुत थिक हो जाएगा। तो हम इसे बस एक मिनट तक और पकाएंगे और इसके बाद से हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ। और फ्लेम को ऑफ करने के बाद हम इसे अपने आप से ठंडा होने देंगे। तो हम इसे छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मिक्सचर है वो पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब मिक्सचर को जमाने के लिए मैंने इस तरह के छोटे ग्लासेस यहाँ पे ले लिए हैं, जो कि डिस्पोजेबल ग्लास है। अब हम इसके अंदर मिक्सचर को इस तरह से ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक ग्लास के अंदर ऐड कर दिया है। ठीक इसी तरह से हम सारे ग्लासेस के अंदर मिक्सचर को एक बराबर अमाउंट में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने मिक्सचर को ऐड कर दिया है सारे ग्लासेस में। जब हम फ्रीजर में इसको रखेंगे तो इसके ऊपर कोई पानी का बर्फ़ ना जमे, इसलिए हम यहाँ पे इसे सिल्वर फॉइल से इस तरह से कवर कर देंगे।
तो अभी देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सारी कुल्फियों को कवर कर दिया है। अब हम इसमें इस तरह से छेद बना लेंगे।
स्टिक को इसके अंदर लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने स्टिक्स को इस तरह से सारी के अंदर लगा दिया है। अब हम इसको फ्रीजर के अंदर सात से आठ घंटों के लिए छोड़ देंगे ताकि ये पूरी तरह से फिक्स हो जाए। तो यहाँ पे हमने फ्रीजर के अंदर इसे सात से आठ घंटे के लिए रख दिया है।
फ्रेंड्स, तो ये देखिए हमारे आठ घंटे हो चुके हैं पूरे और अभी मैंने icecream को फ्रिज से निकाल लिया है। तो सबसे पहले हम इसके सिल्वर फॉइल को हटा लेंगे।
यहाँ पे मैं इस तरह से icecream को हाथ में ले लूँगी।
यहाँ पे इस ग्लास का ज्वाइंट है, इस ज्वाइंट को हम इस तरह से फाड़ देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ज्वाइंट को इस तरह से फाड़ दिया है। और ये देखिए हमारा icecream.
बाकी बचे हुए icecream को भी हम इस तरह से गिलास से अलग कर लेंगे। और ये देखिए कितनी आसानी से अलग हो जा रहा है। तो फ्रेंड्स, हमारी ये रेसिपी बनके यहाँ पे रेडी है सर्विंग के लिए। Thank you for watching.